आज हम आप लोगों को मदुबनी के बॉर्डर बनाना सिखेंगे किस तरीके से मदुबनी पैटर्न के बॉर्डर आप इजली बना सकते हैं देखिए उसके लिए आप किसी भी मीडिया में बना रहे होंगे आराम से स्केल से लाइन खीच सकते हैं चोटे-चोटे बॉर्डर की स्केल से लाइन खीच लीजे और लाइन आपको पता है डबल लाइन होनी है तो हम हाथ साथ की साथ अपनी डबल लाइन करते जाएंगे हर बार जिस तरह में बताती हूं आपको उसी तरीके से हाई है कि अगर आप फैब्रिक पे कर रहे हैं तो आपको फैब्रिक पैन इस्तेमाल करना है अगर आप ग्लास पे कर रहे हैं तो ग्लास लाइनर चलाना है अगर आप कपड़े पे कर रहे हैं तो तो हमारा फैब्रिक या brush दोनों से होगा और इसके अलावा अगर आप paper पे या handmade sheet पे किसी पे कर रहे हैं या canvas पे कर रहे हैं तो आपको permanent marker sketch pen, calligraphy pen किसी का विश्थेमाल करके आप उनको कर सकते हैं अब यह देखिए मैं इस तरीकी की design बना कर थोड़ा सा यह चोड़ा border बतारे हूं आपको दो border समझाओंगी एक ही pattern की lines पे border आप लोग साड़ी, suit, दुपटे, skirt, लहेंगे किसी पे भी कर सकते हैं बहुत अच्छे लगता है आप देखिए यह border 8 design तो इसमें हम ऐसे simple zigzag कर सकते हैं यह pattern बहुत अच्छा लगता है इसी का opposite यहाँ पे लेंगे अब इसके बाद center में हम जरूरी नहीं है कि जो design मैं बता रही हूं आप भी वो ही बनाएं आप इससे थोड़ा सा change करके अपने हिसाब से कुछ भी और बना सकते हैं इन में color डाल दीजे देखिए इस तरह से लीफ पला अब यह यहाँ पर इधर लाइन्स देदिए लाइन्स वाले पैटर्न को क्या कहते हैं कच नहीं है मैं अब पता है था आप लोगों को colorful पैटर्न जो होता है वो भरनी कहलाता है लाइन्स वगड़ा कोशिश करिए कि आप डायरेक्ट ब्रश से देना सीखें पैन वगड़ा से तो इजली है आप अभी कुछ पैटर्न्स इस तरीके के ड्रॉ करके अपनी copy में त्यार करके रखीजेगा फिर उसे जैसे जैसे जहां जहां आप इस्तिमाल करना चाहें वहा एक पैटर्न आपके डिजाइनिंग इसके त्यार हो गई आप मैं इसी से दूसरा पैटर्न आपका बताऊगे इसे यह देखिया विस्की हम डबल लाइन करदें मदुबनी में जैसा कि मैं शुरू से ही बताते आने हूं कि डबल लाइन्स बहुत अच्छी लगते हैं इसके मदुबनी की खुबशूरती डबल लाइन्स वगड़ से हैं तो यह देखिये यह इस तरह से हो गया अब इसके सेंटर में हम अलग डिजाइन बनाएंगे आप है तो इसमें फ्लावर भी बना सकते हैं लोटस डाल दीजे हर पैटन अपने आप में खुबसूरत लगता है आप अगर कोई भी ड्रेस पर डिजाइन कर रहे हैं तो उसमें अगर अपने बीच में जो डिजाइन डाली हुई है मतलब मान दीजे कोई पैचे जा मोटिव आएंगे तो वह बहुत खुबसूरत लगता है अब इसी बॉर्डर को आप कलर फूल कर दीजें यह आपकी दो बॉर्डर तयार हो गए बहुत तीजी है बॉर्डर बनाना अब इसी तरीके से जैसे मान लीजे आप अगर सिंपल अभी सीख रहे हैं तो आप इस तरह से लाइन कर करके भी कर सकते हैं यह जिग-जैक वाले इस पैटन में ही में आपको कई पैटन समझा देते हूं जड़ी जड़ी देखें यह हो गया अब हम इसमें लाइन स्टाल दें दोनों में भी लाइन स्टाल सकते हैं और हमने यह डिविजन करी लिया है यह लाइन आप किसी कलर की भी लाइन डाल सकते हैं जरूरी नहीं है कि ब्लैक ही लाइन डालेंगे ठीक है एक यह हो गया अब ऐसे ही लाइन्स में ऐसे करने के बाद अब हम इसको नीचे वाले को सिर्फ लाइन कर दें नीचे ऊपर कोई भी आप ले सकते हैं जो भी आपको करना है और एक साइड वाले को कलर कर दें दूसरे वाले को किसी भी कलर से आप यह कलर आपको पता है कि आपको किस किस तरह से करने है किसी मीडियम में होंगे तो आप उसको उसी मीडियम में कलर करना है ग्लास पे कर रहे हैं तो ग्लास कलर करना है फैब्रिक पे कर रहे है तो फैब्रिक कलर करना है पेपर पे कर रहे यह देखिए यह कुछ पैटर्स हैं इसी पैटर्स अब मैं आपको एक पैटर्स बहुत इजी और बता रहे हूँ इसके बाद आप इसमें लाइस टाल देए और इसको कलार कर दिया पूरी चुण्णी के करभा चारो तरफ बाडर में दिजयनके अब क्यों बनायाएंगे कोईबियी डीजयन सारी के बायर अब आपको एक पेकॉक वाली डिजयन और बता देते हूं मैं थोड़सा पेकॉक के पंग किस तरह से हो गे देखिए आप इसको पिर कॉक वाले बहुत सुन्दर लगते हैं और बहुत इजी हैं बनाने हैं अब आप इने कलर कर देए बस इतना सा कलर करने पे भी बहुत अच्छा रगता और आप और कलर डालने चाहिए इसमें तो और कलर भी डाल सकते हैं जाल सकते हैं